ये आकाशवाणी है। अब आप कनकलता से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण के प्रचार का आज अंतिम दिन है। राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता जनसभाएं और रोड शो कर रहे हैं। इस चरण में पहली जून को सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर वोट डाले जाएंगे। मतगणना चार जून को होगी। इस चरण में उत्तर प्रदेश की और पंजाब की तेरह तेरह, पश्चिम बंगाल की नौ, बिहार की आठ, उड़ीसा की छह, हिमाचल प्रदेश की चार, झारखंड की तीन और चंडीगढ़ की एक सीट पर मतदान होगा। प्रधानमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पार्टी और आईएनडीआई गठबंधन पर स्वार्थ और वोट बैंक की राजनीति करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि ये लोग देश का बड़ा नुकसान कर रहे हैं। पंजाब के होशियारपुर में एक रैली में उन्होंने कहा कि वोट बैंक की खातिर ही कांग्रेस ने राम मंदिर निर्माण का लगातार विरोध किया और अब वे तुष्टिकरण की राजनीति करते हुए सीएए का भी विरोध कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आजकल ये लोग संविधान के रट लगाए हुए हैं, लेकिन आपातकाल के समय इन्हीं लोगों ने संविधान का गला घोंटा था। उन्होंने कहा कि सरकार की योजनाओं का लाभ सभी को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने आज कुशीनगर में कहा कि भाजपा को इस बार 400 से अधिक सीटें मिलेंगी। उन्होंने एक देश एक चुनाव का समर्थन करते हुए कहा कि तीसरी बार सत्ता में आने पर भाजपा सरकार इस दिशा में काम करेगी। भाजपा नेता और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव आज कुशीनगर और सोनभद्र में रोड शो करेंगे। समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव आज महाराजगंज और घोसी निर्वाचन क्षेत्रों में प्रचार करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तमिलनाडु के कन्याकुमारी की तीन दिन की यात्रा आज से शुरू हो रही है। श्री मोदी केरल के तिरुवनंतपुरम से शाम को कन्याकुमारी पहुंचेंगे। उनका भगवती मंदिर जाने का कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री इसके बाद एमएल विवेकानंद जहाज से स्वामी विवेकानंद स्मारक जाएंगे। स्मारक पर तीन दिन के ध्यान सत्र के बाद प्रधानमंत्री पहली जून को तिरुवल्लूर जाएंगे और उसी दिन विशेष विमान से तिरुवनंतपुरम वापस लौटेंगे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने कहा है कि एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग्स का भारत के बारे में अपने दृष्टिकोण को स्थिर से सकारात्मक करना एक स्वागत योग्य कदम है। उन्होंने कहा कि ये भारत के ठोस विकास प्रदर्शन और आने वाले वर्षों के लिए एक आशाजनक आर्थिक दृष्टिकोण को दर्शाता है। वित्त मंत्री ने इसका श्रेय वर्ष 2014 के बाद से किए गए व्यापक आर्थिक सुधारों की श्रृंखला को दिया। उन्होंने कहा कि भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की राह पर है।
भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मोस ने single piece three dimensional three printed engine के साथ दुनिया का पहला रॉकेट लॉन्च कर उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। रॉकेट अग्निबाण सॉचेट यानी सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर भारत का पहला अर्ध क्रायोजेनिक इंजन संचालित रॉकेट प्रक्षेपण भी है। इसे पूरी तरह से स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित किया गया था। रॉकेट आज सवेरे आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में अग्निकुल द्वारा स्थापित भारत के पहले निजी रूप से विकसित लॉन्च पैड धनुष से प्रक्षेपित किया गया। दक्षिण पश्चिम मानसून के तय तिथि पहली जून से दो दिन पहले आज केरल पहुंचने की संभावना है। मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून आज पूर्वोत्तर राज्यों के कुछ हिस्सों में पहुंच सकता है। आकाशवाणी समाचार से विशेष बातचीत में मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्र ने बताया कि दक्षिण अरब सागर, मालदीव और कोमोरिन, लक्षद्वीप, केरल तथा बंगाल की खाड़ी के कुछ और हिस्सों में दक्षिण पश्चिम मानसून के आगे बढ़ने की परिस्थितियां भी अनुकूल हैं। मौसम विभाग ने कल से अगले पांच दिन में केरल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा माहे में अलग अलग स्थानों पर तेज वर्षा होने की संभावना व्यक्त की है। भारत के सचिन सिवाच थाईलैंड के बैंकॉक में विश्व मुक्केबाजी क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। उन्होंने सत्तावन किलोग्राम वर्ग में तुर्की के बटुहान सिफ्टसी को हराया। सिवाच दो मैच जीतकर पेरिस ओलंपिक का टिकट पक्का कर लेंगे। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।